हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप भी चाहते हैं इंजीनियर बनना या करियर को संवारना इंजीनियरिंग करके, तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि सारी जानकारी कॉलेजेस की, कोर्सेज की या करियर से जुड़ी इंजीनियरिंग की यहीं इसी चैनल पर मिल जाए। साथ ही साथ दोस्तों मैं भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी भला हो जाए। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पुणे महाराष्ट्र में एक यूनिवर्सिटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जिसका नाम पीछे आप पढ़ ही पा रहे होंगे। इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं कि कैसा क्या कॉलेज है, क्या फैसिलिटीज़ हैं, कैसी क्या इंफ्रास्ट्रक्चर की बातें हैं, प्लेसमेंट के क्या रिकॉर्ड्स हैं, क्या क्या व्यवस्थाएं हैं, फीस कितनी लगती है, तमाम तरह से। अगर आप टारगेट कर रहे हैं महाराष्ट्र में पुणे की कोई यूनिवर्सिटी को, तो क्या ये ऑप्शन आपके लिए हो सकता है या नहीं हो सकता है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के बारे में, किसी भी स्टेट में कौन सा कोर्स किया जाए इंजीनियरिंग से रिलेटेड, ये जानकारी और कोई देने वाला नहीं है तो हम हैं आपके लिए। नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म मिल जाएगा जिसको फिलअप करिए और उसके बेसिस पे क्या बेस्ट हो सकता है आपके लिए ये हम बताएंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे डॉक्टर विश्व विश्वनाथ कराद साहब हैं, इनके नाम पर MIT World Peace University MIT WPU Pune की हम पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेंगे। यहाँ पे सबसे पहले तो बात कर लें, 1983 में ये एस्टैब्लिश्ड हुई यूनिवर्सिटी है जो कि पुणे में सिचुएटेड है। और भाई अब तो इसको प्राइवेट यूनिवर्सिटी का दर्जा या डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया है। तो यूनिवर्सिटी हो जाने का मतलब ये है कि भाई अब ये तमाम कोर्सेज कंडक्ट करवा सकते हैं अलग अलग स्ट्रीम्स के, मतलब चाहे वो ह्यूमैनिटी के हों, आर्ट्स के हों, मेडिकल के हों, लॉ के हों, कोई भी कोर्सेज की करा सकते हैं। लेकिन फिलहाल हम इस वीडियो में बात इंजीनियरिंग की करने वाले हैं कि कैसे क्या ये सारे कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं, क्या क्या स्पेशलाइजेशन है, कैसे आप यहाँ एडमिशन ले सकते हैं, क्या क्या सारी चीज़ें हैं। ठीक है ना भाई। दोस्तों पे ज़रूर शेयर कर देना है इस चीज़ को। और प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म पर्सनली आपकी प्रोफाइल के आधार पे अगर आप जानना चाहते हैं जानकारी तो इसको भर देना जल्दी, है ना। चलिए ये हमने सारी चीज़ों पे बात कर ली। 1983 पुणे महाराष्ट्र में एमआईटी पुणे के नाम से इसको डब्ल्यूपीयू के नाम से जाना जाता है। और भैया यहाँ पे क्या क्या डिपार्टमेंट्स हैं, मतलब क्या क्या स्ट्रीम्स आपको ये ऑफर करते हैं, किस किस प्रकार की स्ट्रीम्स पे इंजीनियरिंग में जा सकते हैं। तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल के अलावा या रोबोटिक्स हो गई, ऑटोमेशन इंजीनियरिंग, ये इंक्लूड किया है, नई है ये एक्चुअली क्योंकि इसमें ज़्यादा फोकस कर रहे हैं लोग बाग। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन पुरानी है, इसमें मशीन लर्निंग वगैरह, आईओटी वगैरह इंक्लूड कर दिए। बायो इंजीनियरिंग हो गया, पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, ये अच्छी चीज़ है, केमिकल इंजीनियरिंग हो गया, मटेरियल साइंस इंजीनियरिंग हो गया। तो ये कुछ इन्होंने इनोवेशन किया है, नई नई ब्रांचेस को इंक्लूड किया है, इसीलिए लोग बाग थोड़ा सा अट्रैक्ट होते हैं, बच्चे अट्रैक्ट होते हैं नई ब्रांचेस को लेके। बाकी कंप्यूटर, मैकेनिकल, ये सिविल तो पुरानी है ही, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको मिल ही जाएंगी। ठीक है भाई। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें आगे की, तो यहाँ पे क्या हो सकता है डिपार्टमेंट के थ्रू। चलिए इंस्टीट्यूशन हमने देख ही लिया है और बात करें इसके मोड ऑफ एडमिशन की, तो एडमिशन करने के लिए अगर हम इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं तो इंजीनियरिंग में सबसे पहले तो ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बेसिक क्राइटेरिया है। ट्वेल्थ में पीसीएम हो आपके पास और मिनिमम क्राइटेरिया 50% का होता है।
कुछ कैटेगरीज के लिए यहाँ पर रिलैक्सेशन पाँच परसेंट का हो जाता है। कुछ अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ है जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, अच्छे क्रीमी बच्चे लेना चाहती है, मतलब वो अपर लेयर वाले, तो अपने इस परसेंटेज क्राइटेरिया को बढ़ा देती है, कुछ कम कर देती है ताकि और बच्चों को भी ऑफर मिल पाए, मतलब बच्चे चूक ना पाए एजुकेशन को लेके। तो ये डिपेंड करता है अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ को लेके। यहाँ मिनिमम पचास परसेंट का ही क्राइटेरिया है, फोर्टी फाइव परसेंट, पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन हो जाएगा बच्चों <coughs> बच्चों के लिए। इसके अलावा चूंकि ये पुणे की है, महाराष्ट्र की है, तो महाराष्ट्र में फिर भाई देखो यार, ट्वेल्थ के बाद आप एग्जामिनेशन दोगे, जेई दो दो, मेंस या एडवांस, उसके बाद ये तो नेशनल लेवल के एग्जामिनेशन हो जाता है। स्टेट लेवल के एम एच टी सी ई टी की काउंसलिंग होती है, उसके बेसिस पे भी एडमिशन मिल जाता है। और प्राइवेट यूनिवर्सिटी के क्या है, अलग अलग एग्जामिनेशन होते हैं। जैसे हम बात एम आई टी की कर रहे हैं, सो ये एम आई टी का, डब्ल्यू पी यू यूनिवर्सिटी का खुद का एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो जाता है, जिसके बेसिस पे आपको यहाँ एडमिशन मिल जाता है। तो इतने ऑप्शंस हैं आपको यहाँ अगर एडमिशन लेने तो क्या क्या है ये आपको पता चल गया, ठीक है ना भाई। चलिए एडमिशन के बाद हमें ब्रांचेस का भी पता चल गया कि भाई ये ये ब्रांचेस आपके लिए हो सकती हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ हम दूसरी चीज़ फीस स्ट्रक्चर की बात करें, क्योंकि फीस स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के साथ यही है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर या फैसिलिटी के नाम पे अच्छा खासा पैसा ले लेते हैं, हाँ ये सच्चाई है। तो भाई क्या हम उसको अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? एक मिडिल क्लास फैमिली क्या वो तीन चार लाख रुपए का खर्चा उठा सकती है अपने बच्चे के लिए या नहीं उठा सकती? ऑन एन एवरेज एक साल की बात नहीं है, चार साल का कोर्स होता है तो अच्छा खासा लमसम अमाउंट हो जाता है बीस, पंद्रह से बीस लाख का, जो कि बच्चे के लिए अफोर्ड करना होता है। और फिर उसके बाद रिटर्न क्या मिल रहा है ये भी तो देखना ज़रूरी है, है कि नहीं। चले सो इन्होंने स्ट्रक्चर बताया है कि टोटल एक साल का ट्यूशन फीस और अदर फीस मिला के तीन लाख दस हज़ार रुपये करीब है एक साल का, और चार साल का कोर्स तीन को बारह, बारह तेरह लाख का, तो ये टोटल केवल फीस स्ट्रक्चर हो गया आपका ट्यूशन फीस और बाकी का। अभी रहने खाने की बात हुई नहीं है यहाँ पे, ठीक है। फीस में ये वेव ऑफ भी कर देते हैं, मतलब कि कुछ कुछ स्कॉलरशिप प्रोवाइड करा देते हैं ताकि बच्चों को क्या है कुछ स्कॉलरशिप मिले। थोड़ा सा कम तो लगे ये फीस स्ट्रक्चर, हर कोई तीन लाख अफोर्ड कर सकता है क्या? मुझे नहीं लगता कर सकता है। और अगर आप कर सकते हैं तो और अच्छे अच्छे ऑप्शंस भी हो सकते हैं आपके लिए। तो डिपेंड करता है आपकी प्रोफाइल पे क्या बेस्ट होगा आपके लिए, ये हर किसी को नहीं पता होता है। और अगर आप जानना चाह रहे हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म मिल जाएगा, जिसको फिलअप करिए और उसके बेसिस पे हम आपको पर्सनली आपकी प्रोफाइल के आधार पर बताएंगे क्या बेस्ट होगा आपके लिए, ठीक है। चलिए ये अलग अलग स्कॉलरशिप्स की बात है। यहाँ पे परसेंटेज पे डिपेंड करता है कि शुरुआती अगर आपने हाँ अलग अलग प्रकार से परसेंटेज ग्रैप्स करे हुए हैं, मतलब अच्छे टॉप स्टूडेंट्स में आप आ रहे हैं तो भाई आपके लिए ये हंड्रेड परसेंट की स्कॉलरशिप है, फिर नहीं तो धीरे धीरे कम करके पचास परसेंट तक पहुंच सकते हैं, है ना। सेवेंटी फाइव परसेंट के अलग क्राइटेरियाज हैं, फिफ्टी परसेंट के अलग क्राइटेरिया, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। हॉस्टल की फीस, हाँ भाई तीन लाख दस हज़ार रुपये ऑल टोटल फीस केवल वो ट्यूशन फी है, नब्बे हज़ार रुपये की हॉस्टल फीस, यानी चार लाख हो गए, चार चौको सोलह, सोलह लाख रुपए, और फिर कुछ एक्स्ट्रा खर्चे भी हो जाते हैं, तो सोलह से बीस लाख के बीच में आप ये मान के चलिए कि ऑल टोटल आपकी इंजीनियरिंग होगी यहाँ से एम आई टी पुणे से। नाम बड़े और दर्शन छोटे, क्या ऐसा तो नहीं है? मतलब ये कितना क्या प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स हैं इनके, कैसे बच्चों को इन्वेस्टमेंट के साथ रिटर्न प्रोवाइड करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं। चार साल में हम टाइम तो इन्वेस्ट कर ही रहे हैं, साथ ही साथ पैसे भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, उस पर हमें क्या रिटर्न मिल रहा है, क्या ये है इनके पास ऑप्शन? तो चलिए वो भी अपन देख लेते हैं। यहाँ पे जी हाँ, प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी के लिए। भाई हम जहाँ जा रहे हैं तो हमें पता तो हो एटलीस्ट कि हाँ <laughs> धोखे में तो नहीं रखा गया है, मेरे को पता तो था कि नहीं था, मेरे को बताया ही नहीं है कि ऐसे रिकॉर्ड से मुझे जानकारी देने वाला कोई नहीं था, मेरे को गाइड करने वाला कोई नहीं था। ऐसा हम हैं आपके लिए, है ना। अगर कोई ना मिले तो नीचे आप अपनी प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिलअप कर देंगे, आपकी प्रोफाइल पर आपको बेस्ट क्या हो सकता है ये हम बता देंगे, ठीक है ना। तो ये डरने की बिल्कुल बात नहीं। इन्होंने चवालीस लाख का हाईएस्ट एलपीए बताया है कि हाईएस्ट प्लेसमेंट रिकॉर्ड चवालीस लाख के हैं। ऑन एन एवरेज पंद्रह सौ से ज़्यादा बच्चे जो है रिक्रूट हुए हैं और हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट का ये बता रहे हैं रिकॉर्ड, जो कि गलत होता है। सच्चाई यही है। क्यों भाई? क्योंकि यार बहुत सारे बच्चे हायर स्टडीज़ के लिए चले जाते हैं, कुछ तो खुद का ही स्टार्टअप खोल लेते हैं, हाँ कुछ तो पहले ही बिजनेसमैन फैमिली से बिलोंग करते हैं जो केवल पढ़ना है, उन्हें डिग्री चाहिए, उन्हें कोई मतलब नहीं है प्लेसमेंट की, उनकी खुद के ही बिजनेस खड़े हुए हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट हो। हाँ, ये एक और बेसिस पे हंड्रेड परसेंट लिख सकते हैं कि भाई जितने एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं, मान लीजिए बहुत सारे बच्चे जो बैठे ही नहीं प्लेसमेंट में, उनकी तो बात ही अलग है, जो बैठे उनमें हंड्रेड परसेंट के रिकॉर्ड्स ज़रूर हो सकते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि नहीं है, लिखना तो हर कोई लिख देता है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी तो लिखते ही हैं, उसी पे तो बच्चे आ जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीज़ें हैं, याद रखिएगा। प्लेसमेंट के ये पूरे के पूरे इनके बड़े बड़े पार्टनर्स हैं या रिक्रूटर्स हैं, अच्छे अच्छे नाम आप इसमें देख पा रहे होंगे, सारे बड़े ही नाम हैं जो कि अच्छे अच्छे प्लेसमेंट दे ही सकते हैं बच्चों को। बहुत बढ़िया। इसके बाद अगर हम बात करें आगे की, हाँ भैया ये इनने बताया है कि क्या कैसी स्कॉलरशिप प्रोवाइड बच्चों को कर देते हैं अलग अलग प्रकार से, चाहे जेई के परसेंटाइल के बेसिस पे या एमएचटी सीईटी के बेसिस पे। ये परसेंटाइल अगर ऐसे हैं आपके तो ये इतने इतने परसेंट के आपको क्या है वेव ऑफ हो जाएगी फीस, है ना। तो अच्छे परसेंट लेके आओ तो कोई समस्या नहीं है। फीस का भी एक जो रट्टा रहता है कि यार यार इतना फीस मैं अफोर्ड नहीं कर पाऊंगा या कर पाऊंगा कि क्या है, तो वो सारी चीज़ें आपके इस परसेंटेज के बेसिस पे कम भी हो सकती है, तो एक अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जाएंगे एनएसपी पे, तो नेशनली कौन कौन सी स्कॉलरशिप चलती हैं अलग अलग, हाँ तो वो एलिजिबल हैं तो वो अवेल कर सकते हैं। तो ये भी एक ऑप्शन है जिसको दिमाग में रखिएगा आगे चल के, ताकि आपको समस्या ना आए इन सारी चीज़ों। और फैसिलिटी जिसके बेसिस पे बच्चों को प्रोवाइड की जाती है फैसिलिटीज़, और उसके बेसिस पे फीस बड़ी, क्यों, किस चीज़ की चार लाख फीस है किस चीज़ की यार, पढ़ाई के लिए कोई नहीं मांग रहा है इतनी फीस। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में क्या होता है, हाँ सस्ती फीस में काम हो जाता है। तो वही चीज़ है, इनने बताया मेडिकल हॉस्पिटल फैसिलिटी है, लाइब्रेरी की, स्पोर्ट्स की, IT infrastructure, sports facility, cafeteria, auditorium, bank, ATM, swimming pool वगैरह। तो स्विमिंग पूल का क्या ही करोगे भाई साहब, क्या करोगे, कुछ करना है क्या, रोज़ तो नहाने जाओगे नहीं, स्विमिंग पूल में तैरना है, ठीक है, देखने के लिए अच्छी चीज़ है इंफ्रास्ट्रक्चर, लेकिन अगेन ये बेसिक फैसिलिटी है यार, हर कोई प्रोवाइड कराता है, है कि नहीं। तो अगर ऐसी फैसिलिटी नहीं भी है किसी इंस्टीट्यूशन में तो बिल्कुल मत जाना, क्या है कि फिर फीस दे रहे हो आप, है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें आपको देखना है, और सारी चीज़ें करने के बाद अब मुझे लगता है कि एक इंपॉर्टेंट फीचर और हो जाता है, हाँ ये है एलुमनाई नेटवर्क। क्यों? क्योंकि आप इतने पुराने 1983 में आप स्टैब्लिश्ड हो गए थे और 17 साल ऑन एन एवरेज, मतलब 13 साल ये और तेईस साल ये, लगभग 40 इयर्स का आपको अनुभव होने को है। तो 40 सालों में आपके स्टूडेंट किस किस मुकाम तक पहुंच चुके, कहां कहां चले गए हैं, फैल गए हैं, ये कितना तगड़ा नेटवर्क हो चुका है आपका, ये डिपेंड करता है और इसी के बेसिस पे आपका नाम बढ़ता है। तो एलुमनाइज में आप देखें सुमेध।
मुदगालकर साहब, ये रणदीप राय, हर्षवर्धन कुलकर्णी, इनका तो नाम आपने सुना ही होगा, ये एक्टर, एक्टर हैं अच्छे खासे। योगेश जोशी हो गया, ये बी के शिवानी जिको आप सभी जानते होंगे, ओम शांति ओम वाली बहुत सारे चैनल्स पे आती रहती हैं, ये मोटिवेशनल स्पीकर और सारी चीज़ें। तो ये सारे अलमनाइज हैं जो यहाँ से पढ़ चुके हैं एम आई टी पुणे से। तो अच्छा नेटवर्क है जिससे समझ में आ रहा है। बाकी हमने सारी चीज़ें डिस्कस कर ली एम आई टी पुणे की। अब इन सारी चीज़ों के बेसिस पे अब एटलीस्ट ये रहेगा कि अगर आप ले रहे हैं एडमिशन कि नहीं लेना है, ये आपको समझ में आ गया होगा। हाँ, एक चीज़ और है, ऑप्शंस अगर आप तलाश कर रहे हैं, आपको कोई बताने वाला नहीं है, तो भाई हम बताएंगे आपको कि बेस्ट आपके लिए क्या होगा। नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए और उसके बेसिस पे हम बताएंगे क्या बेस्ट हो सकता है आपके लिए। बाकी सारे कॉलेजेस या कोर्सेज की को हम सारी जानकारी इस चैनल पर प्रोवाइड तो करते ही हैं। तो अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे आपको, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.